Hi everyone, welcome to Quant Study. यहाँ पे हम JKSSB account assistants के GENERAL SCIENCE PHYSICS की क्लास फोर्थ करने वाले हैं। हम लास्ट थ्री क्लासेस कर चुके हैं और हमारा मोशन चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। एसआई यूनिट्स भी हमने लगभग कर लिए हैं। अगर मुझे लगता है कि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट छूट जाता है तो वो मैं आपको फिर करवा दूँगी। तो आज हम करने वाले हैं वेव, वेव स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि एक छोटा सा टॉपिक है, वो भी आज कंप्लीट हो जाएगा। इससे पहले लास्ट लेक्चर में हमने एमसीक्यूज़, अ, मैंने कुछ एमसीक्यूज़ दिए थे, उन्हें डिस्कस कर लेते हैं। While riding the bicycle, if we stop pedaling, why does the bicycle begins to slow down? The Earth's gravitational force acts on it, it is not accelerated, no unbalanced force act on it, frictional force act on it. तो इसका आंसर क्या आएगा? D part, frictional force act on it. उस पर फ्रिक्शन लगती है जिसके कारण वो स्लो हो जाता है। Now second question, consider the following statement related to force of friction. It is the force resisting the relative motion of solid surface, fluid layers, material elements sliding against each other. हाँ, ये फोर्स है जो क्या करती है, मोशन को रेजिस्ट करती है। फर्स्ट पॉइंट तो इसका करेक्ट है। नाउ सेकंड पॉइंट क्या है? When surfaces in contact move relative to each other, the friction between the two surfaces convert kinetic energy into thermal energy. जब भी किसी में, जब भी कोई चीज़ मूव करती है, जैसे, अ, कोई कार मूव कर रही है, उसके टायर्स और रोड के बीच में फ्रिक्शन होगी, उसमें थोड़ा सा, अ, क्या होगा, उनमें फ्रिक्शन होगी तो वो गर्म हो जाते हैं। तो ये सेकंड वाला भी करेक्ट है। तो इसमें both one and two are correct. Now इसके आगे हमारा नेक्स्ट टॉपिक शुरू होता है वेव। वेव क्या है? वेव हम सभी ने देखा हुआ है, हम सभी को पता है वेव क्या होती है। इस तरह से हम बोलते हैं वेव है। Now it is a disturbance which propagate. ये एक डिस्टर्बेंस है। डिस्टर्बेंस का मतलब ये एक वाइब्रेशंस हो रही हैं जिस, जो किस तरह से चल रही हैं, इस तरह से। Which propagate energy from one place to another. ये एक एनर्जी प्रोपोगेट करती हैं। डिस्टर्बेंस है। जिस तरह से हमारा मोबाइल वाइब्रेट करता है तो उसकी टेबल पर रखा हो तो एक टे-, एक कॉर्न-, एक कॉर्नर पे हमें मोबाइल रखा है टेबल पे और सेकंड कॉर्नर तक हमें उसकी वाइब्रेशंस आती हैं। तो वो क्या करती है, डिस्टर्बेंस है जिसे हम वाइब्रेशन के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो एनर्जी को प्रोपोगेट करते हैं वन प्लेस से सेकंड प्लेस में। The particle of medium only vibrate about their mean position. मतलब क्या है, मीडियम, मैंने आपको मोबाइल की एग्जांपल दी। मोबाइल क्या है, वो एक मीडियम है, उसके जो पार्टिकल्स है वो वाइब्रेट करेंगे, अपनी ही पोजीशन पे वाइब्रेट करेंगे, वो कहीं और नहीं जाएंगे, बस एनर्जी को ट्रांसफ़र करेंगे वन मीडियम, अ, one place to another. अपनी ओरिजिनल पोजीशन को वो लीव नहीं करेंगे। थ्री सोर्सेज चाहिए होती है, थ्री कंडीशन चाहिए होती हैं वेव की फॉर्मेशन के लिए। फर्स्ट क्या है? सोर्स, जो हमारा मोबाइल है। प्रोपगेटिंग मीडियम हमने ले लिया टेबल, एंड पार्टिकल चाहिए हमें मीडियम के जो कि वाइब्रेट करेंगे। ये था हमारा वेव। डिफरेंट टाइप्स की वेव हैं, उसमें टू मेन है। One is the mechanical wave and second is the non mechanical wave. Mechanical wave को हम इलास्टिक वेव भी कहते हैं, नॉन मैकेनिकल वेव को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहते हैं। मैकेनिकल वेव में क्या होता है, इसमें मीडियम चाहिए होता है प्रोपगेशन के लिए, मतलब वेव को ट्रांसफ़र करने के लिए, मूव करने के लिए एक प्रोपगेशन वो एक मीडियम चाहिए। वो मीडियम एयर हो सकती है, लिक्विड हो सकता है, कोई गैस हो सकती है, सॉलिड कुछ भी हो सकता है। ये फर्दर टू टाइप्स की हैं, transverse mechanical wave and longitudinal. Transverse क्या होंगी, जो इस तरह से मूव करेंगी, लॉन्गिट्यूडनल जो इस तरह से मूव करेंगी। नॉन मैकेनिकल वेव में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है, इसमें कोई भी मीडियम नहीं चाहिए होता प्रोपगेशन के लिए, मूव करने के लिए। ये एक वैक्यूम में भी हो सकती है। वैक्यूम क्या है, एक एम्प्टी स्पेस है, वहाँ पे भी ये ट्रांसफ़र कर सकती हैं। नो अभी हम डिस्कस करेंगे transverse mechanical wave. Transverse mechanical wave क्या एक इलास्टिक मीडियम है जो प्रोपगेट करता है perpendicular direction of particle vibration. मतलब अगर पार्टिकल इस साइड वाइब्रेट कर रहे हैं तो ये वेव जो है ये इस साइड हमें ट्रांसफ़र वो हमें मिलेगी। जिस तरह से हमारा जो फ़ोन है वो वाइब्रेट करता है अपर डायरेक्शन में, उसके पार्टिकल अपर डायरेक्शन वाइब्रेट करेंगे, लेकिन उसकी जो प्रोपगेशन वेव है तो वो हमें सेकेंड कॉर्नर पे मिलेगी। कैन बी जनरेट सॉलिड में जनरेट हो सकती है और अपर सरफेस ऑफ लिक्विड, जो लिक्विड के ऊपर वाला सरफेस है ना वहाँ पे भी जनरेट हो सकती है। और ये क्यों जनरेट होती है? रिजिडिटी के कारण। रिजिडिटी हमें क्या, हमें पता है क्या होती है, solidness. Propagate in the form of crest and trough की फॉर्म में प्रोपोगेट करती है। क्रस्ट और ट्रफ क्या होता है, मान लो ये एक वेव है, इसके अकॉर्डिंग ये चल रही है, जो इसका अपर वाला ये, ये वाला जो पार्ट होगा, मैक्सिमम अपवर्ड जो मोशन होगा, जो डिस्प्लेसमेंट होगी अपवर्ड, उसे क्रस्ट कहते हैं, और ये डाउनवर्ड जो है इसे ट्रफ कहते हैं और ऊपर वाले को क्रस्ट कहते हैं। एग्जाम्पल है इसकी string waves, water wave on surface के ऊपर। वाटर वेव जो सरफेस के ऊपर है वो एग्जाम्पल है ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव्स की। और स्ट्रिंग वेव, स्ट्रिंग वेव मतलब हम किसी स्ट्रिंग को, एक तार को ज़ोर से पकड़ के खड़े रहे और उसको जब हम हिलाते हैं तो वो बीच में से इस तरह से ये एक तार है, जब हम इसको हिलाएंगे तो इसमें एक वेव सी जनरेट होती है, तो वो क्या है, एक स्ट्रिंग वेव है।
इसके बाद हम करने वाले हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव। लॉन्गिट्यूडनल वेव में क्या होता है, अलोंग द, ये वेव प्रोपोगेट करती है कहाँ पे, along the direction of particle vibration. अगर पार्टिकल की वाइब्रेशन इस तरफ है तो वेव भी इसी तरफ जनरेट होगी। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल में। जो ट्रांसवर्स वेव है उसमें वेव जनरेट होती है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पार्टिकल वाइब्रेशन के, और लॉन्गिट्यूड में वेव प्रोपोगेट करती है along the direction of particle. ये दोनों में डिफरेंस है। सभी मीडियम्स में जनरेट हो सकती है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस। इसमें ट्रांसवर्स में सिर्फ सॉलिड में जनरेट होती है और ये ट्रांसमिट होती है कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन में। कंप्रेशन क्या होता है, जब भी, अ, कोई भी मीडियम उसकी प्रेशर और डेंसिटी मैक्सिमम हो, सबसे ज़्यादा हो, तब वो कंप्रेशन होता है। और जब प्रेशर और डेंसिटी मीडियम की कम होती है, मिनिमम होती है, तब हम उसे बोलते हैं ये रेयरफैक्शन। एग्जाम्पल है sound wave in air, earthquake waves, water waves. हमने पानी में देखी है ना, जब वेव्स आती हैं किस तरह से आती हैं, वो इस तरह से जाती हैं, तो वो क्या है, लॉन्गिट्यूडनल वेव की एक एग्जाम्पल है। एंड और इसमें एग्जाम्पल अर्थक्वेक वेव्स की भी आ जाती हैं और साउंड वेव की भी आ जाती हैं। ये थी दो, अ, चीज़ें। इसके बाद हमने सेकेंड टाइप की वेव पढ़ी थी, डिस्कस, अ, हमने देखा था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थी। तो इसमें क्या है, कोई भी मीडियम नहीं चाहिए होता इसको प्र-, अ, प्रोपोगेट करने के लिए। Generated by mutual oscillation of electric and magnetic field. क्या होता है इसमें, इलेक्ट्रिक और जो मैग्नेटिक फील्ड हैं वो आपस में क्या करती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं एक दूसरे के। आपको बस इतना याद रखने की ज़रूरत है। जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक किससे बना है, इलेक्ट्रॉनिक वेव और मैग्नेटिक वेव से, और ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं। अगर इलेक्ट्रॉन वेव यहाँ पे जा रही तो मैग्नेटिक वेव कहाँ होगी, इसके परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। ये तो यहाँ पे क्या है, जनरेटेड बाय, और क्या है इसमें, और ये वैक्यूम में ट्रैवल करती हैं वेलोसिटी ऑफ लाइट की। जितनी लाइट की वेलोसिटी होती है, लाइट की स्पीड होती है पर्टिकुलर डायरेक्शन में, उतने में ये ट्रैवल करती हैं। और लाइट की स्पीड क्या है, c is equal to 3 lakh kilometre per second, और हम इसको लिख सकते हैं थ्री इंटू टेन की raise power eight metre पर सेकेंड। ये इसकी वेलोसिटी है लाइट की। वेलोसिटी जो होती है लाइट की उसको हम सी से डिनोट करते हैं। वेवलेंथ रेंज है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की, वो क्या है, टेन की raise power minus fourteen to ten की रेज पावर फोर मीटर। ये इसकी वेव, अ, वेवलेंथ रेंज है। तो ये आप इसे याद रखिए।
इसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कितने टाइप की होती हैं? सेवन टाइप्स की हैं, जिसमें है X-rays, gamma rays, UV rays, visible radiation, infrared radiation, short radio waves and long radio waves. अब आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आ सकते हैं कि एक्सरे वेव किसने डिस्कवर की थी? रोंटजन ने। गामा रे किसने की थी? एच बैकरल ने। यूवी रेज रिटर ने, विजिबल न्यूटन ने, इंफ्रारेड हर्शल ने, short radio wave Henry Hertz ने, लॉन्ग रेडियो वेव की थी मार्कोनी ने। अभी ये जो इनकी रेंज है, ये रेंज किसमें है? ये रेंज जो है इनकी, ये इनकी वेवलेंथ रेंज बताइए। वेवलेंथ को हम लैम्बडा से डिनोट करते हैं, इनकी वेवलेंथ रेंज है और ये इनकी फ्रीक्वेंसी रेंज है। ये वेवलेंथ रेंज है और ये कौन सी है? फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी को हम न्यू से डिनोट करते हैं। न्यू कैसे होता है? न्यू ये होता है। फ्रीक्वेंसी को हम इससे डिनोट करते हैं। अब आगे आपको ये क्वेश्चंस आ सकते हैं कि कौन सी सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, सबसे कम फ्रीक्वेंसी किसकी है। सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी जो है वो एक्सरेज की होती है और सबसे कम फ्रीक्वेंसी रेडियो वेव्स की होती है। और वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ आपस में अपोजिट होते हैं। जिसकी सबसे, जैसे एक्स रेज है, इसकी सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है तो वेवलेंथ इसकी सबसे ज़्यादा कम होगी। अब एग्जाम्स में आ सकते हैं एक्सरेज किस किस में यूज़ की जा सकती हैं। सर्जिकल डायग्नोसिस के लिए जब भी हम हॉस्पिटल जाते हैं, कहीं किसी की बोन फ्रैक्चर हो गई या किसी कुछ भी, तो डॉक्टर्स कहते हैं कि एक्सरे करवाओ इसका, तो वो क्या है, वो एक्सरेज हैं, तो ये सर्जिकल डायग्नोसिस के लिए यूज़ की जाती हैं। अब गामा रे किसके लिए यूज़ किया, मैक्सिमम पेनिट्रेशन पावर के लिए यूज़ की जाती है। न्यूक्लियर रिएक्शंस, यहाँ पे कई न्यूक्लियर रिएक्शंस होती हैं ना, तो वहाँ पे गामा रेज को यूज़ किया जाता है। यूवी रे, यूवी रेज हमें नेचुरली भी मिलती हैं सन से, और ये इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज में हेल्प करती हैं, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में और बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करने में। विजिबल रेडिएशंस किस में हेल्प करती हैं? विजिबल रेडिएशन जो होती हैं ये हमें चीज़ों को देखने में हेल्प करती है। विजिबल रेडिएशंस की हेल्प से हम अपना आसपास की चीज़ों को देख सकते हैं। इंफ्रारेड रेडिएशन जो हैं ये स्नेक्स डिटेक्ट करते हैं, स्नेक डिटेक्ट कर सकते हैं, इन्हें हम डिटेक्ट नहीं कर सकते। और ये थर्मल रेडिएशन जो होती हैं टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर देती हैं और ये यूज़ की जाती हैं वार्म पेशेंट, पेशेंट्स को गर्म रखने के लिए यूज़ की जाती है। टीवी रिमोट में भी जो आके लाइट होती है ना, मतलब टीवी रिमोट में भी इंफ्रारेड रेज यूज़ की जाती हैं ना। शॉर्ट रेडियो वेव्स किस में यूज़ की जाती हैं? रेडियो में, टीवी में, टेलीफोन में। लॉन्ग रेडियो वेव्स भी रेडियो टीवी में यूज़ की जाती हैं। तो ये कुछ इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स थी जिनके आपको डिस्कवर्स के बारे में याद रखना है, उनकी रेंज आपको सभी रेंज याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ देखना है सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसकी है, ये सबसे कम किसकी है, और फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा किसकी है और सबसे कम किसकी है।
और आपको ये इसके डिस्कवरर्स पूरे याद रखने पड़ेंगे और ये आपको ये देखना पड़ेगा कि ये किस किस के लिए यूज़ की जाती हैं। अब वेव में कुछ टर्म्स हैं जो कि यूज़ की जाती हैं। क्रस्ट एंड ट्रफ, ये मैं आपको बता चुकी हूँ, ये एक वेव है, वेव इस तरह से चलती है। तो जो इसका अपर वाला पोर्शन होगा इसे हम क्रस्ट कहते हैं और जो लोअर वाला मैक्सिमम डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट जो होगी इसे हम ट्रफ कहते हैं। वेवलेंथ क्या होता है? Transverse wave distance between two consecutive crest और टू कॉन्जिक्यूटिव ट्रफ। ये ट्रफ है, कॉन्जिक्यूटिव का मतलब लगातार। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, दो कॉन्जिक्यूटिव ट्रफ के बीच के डिस्टेंस को वेवलेंथ बोलते हैं या फिर दो कॉन्जिक्यूटिव क्रस्ट के इस डिस्टेंस को क्रस्ट कहते हैं। ओके, सॉरी वेवलेंथ कहते हैं। तो कोई भी कॉन्जिक्यूटिव क्रस्ट हो या कॉन्जिक्यूटिव ट्रफ हो तो वहाँ पे हम उसे वेवलेंथ कहते हैं। ना सेकेंड आ जाता है एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड क्या है? एम्पलीट्यूड जो है उसमें हम इसके डिस्टेंस को बोलते हैं। मतलब ये हमने बताया इस वाले पोर्शन को हम क्रस्ट बोलेंगे, इस वाले को हम ट्रफ बोलेंगे, और ये बीच वाले डिस्टेंस है ना, यहाँ पे हम इस maximum displacement of vibrating particle, particle जो वाइब्रेट करता है किस तरह से मूव करता है, ये मूव करता है इस तरह से, यहाँ से यहाँ तक ये वाइब्रेट होने में जो ये मैक्सिमम डिस्टेंस कवर कर रहा है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, इसे हम क्या कहेंगे? एम्पलीट्यूड। अब time पीरियड क्या होता है? एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने के लिए जो वाइब्रेशन है पार्टिकल, मतलब जो मीडियम के पार्टिकल्स हैं वो एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने जितना time लगाते हैं उसे हम time पीरियड बोलते हैं। एक ऑसिलेशन कैसे कंप्लीट होगी? जब वो यहाँ से यहाँ तक जाएगी, तो ये क्या है, इसकी एक ऑसिलेशन है। इसको कंप्लीट करने में वो जितना time लगाएगा हम उसे उसका time पीरियड बोलते हैं, और ये कैपिटल टी से डिनोट किया जाता है। फ्रीक्वेंसी क्या है? फ्रीक्वेंसी है कि वन सेकेंड में कितने नंबर ऑफ ऑसिलेशंस एक पार्टिकल कर सकता है। ऑसिलेशन मैंने क्या बताया, ये, ये ऑसिलेशन है, एंड वन सेकेंड में कितने ऑसिलेशंस कर रहा है, कितने कंप्लीट कर रहा है अपने ऑसिलेशंस को, उसे क्या बोलते हैं? फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी को हम डिनोट करते हैं न्यू से या एन से, और इसका ऐसा यूनिट होता है हर्ट्ज। ये आ सकता है आपको एग्जाम्स में, फ्रीक्वेंसी का ऐसा यूनिट हर्ट्ज है, और फ्रीक्वेंसी को हम one divided by time period भी इसको निकालते हैं, इसका फॉर्मूला है। अब वेव स्पीड क्या होती है? वेव स्पीड होती है rate of distance travel by a wave, मतलब एक वेव कितना डिस्टेंस कवर करती है उसे हम उसकी वेव स्पीड कहते हैं। वेव स्पीड क्या है? Frequency into wavelength. फ्रीक्वेंसी को जब हम वेवलेंथ से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये वेव स्पीड का फॉर्मूला आ जाता है।
तो ये कुछ टर्म्स थी वेव के रिलेटेड। तो बस इतना ही था वेव का टॉपिक। अगर मुझे लगता है इससे कुछ एक्स्ट्रा आपको करवाना है तो मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक में या नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगी। वैसे एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बस यही इम्पोर्टेंट था। तो कुछ एमसीक्यूज़ हैं, तो आ, आप ए, इन्हें करने की कोशिश करें। अगर आपको ये एमसीक्यूज़ नहीं कर पा रहे हैं तो फिर से वीडियो को देखें। ओके, तो आ, इसके आंसर्स मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। एमसीक्यू क्या है? When a stone is thrown in calm water of a pond, waves produced are. जब भी हम किसी शांत पानी में पत्थर को फेंकते हैं तो वेव कौन सी प्रोड्यूस होती है? Longitudinal wave, transverse wave, both A and B, या वेव डज नॉट प्रोड्यूस। तो सेकंड क्वेश्चन है, time पीरियड और सेकंड पेंडुलम का कितना है? पेंडुलम होता है जो सेकंड के बारे में बताता है हमें, तो वो time पीरियड कितना शो करता है? One second, two second, three second और फोर सेकेंड कितना शो कर रहा है? ये था आपका second question. Now third question है, what is the motion which repeat itself after a regular interval of time. जब एक रेगुलर इंटरवल ऑफ time का मतलब एक पूरे time के अकॉर्डिंग एक मोशन बार बार रिपीट होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? Periodic motion, simple harmonic motion, undamping motion या vibratory motion. Fourth question, in which range of electromagnetic spectrum Lyman series of hydrogen atom exist? Visible region में, अल्ट्रावायलेट, एक्सरे या इंफ्रारेड, इनमें से किसमें ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की Lyman series hydrogen atom show करता है? तो इसका फिफ्थ क्वेश्चन है, hertz is the unit of, hertz किसका यूनिट है? वेवलेंथ, इंटेंसिटी, एम्पलीट्यूड या फ्रीक्वेंसी का। Who discovered X-rays? X-rays को किसने डिस्कवर किया? Ritter, Newton, Marconi and Roentgen. आप इन एमसीक्यूज़ को सॉल्व करने की कोशिश करें, ये सब प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज़ हैं। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। आज के लिए बस इतना ही था। Okay, thank you so much.